आप सभी को जय श्री श्याम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद सब अच्छे होंगे। प्रेमियों, धीरे धीरे पितरों की सीरीज आगे बढ़ती जा रही है। आप सभी बहुत ज़्यादा प्यार दे रहे हो, इसके लिए हम तहे दिल से आपके आभारी हैं। अगर किसी प्रेमी का हमसे जवाब ना दिया गया हो तो हम आपसे माफ़ी चाहते हैं। आज की वीडियो का टॉपिक है कि पितृ पक्ष क्या होता है। अभी पितृ पक्ष लगने ही वाला है तो बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। पितृ पक्ष अश्विन मास में पूर्णिमा से लेकर अमावस्या तक के जो सोलह दिन होते हैं उनको पितृ पक्ष बोला जाता है। इन सोलह दिनों में हर एक व्यक्ति का, चाहे आप पितरों को मानते हो चाहे ना मानते हो, हम के हम सभी के पूर्वज, पिछली तीन पीढ़ियों के पूर्वज पृथ्वी लोक पर आते हैं, हमारे घर आते हैं। गाय के रूप में, कुत्ते के रूप में, कौवे के रूप में, सांप के रूप में, संत के रूप में, भिखारी के रूप में, या किसी भी प्रकार से वो आपको दिखाई दे सकते हैं। सौपन में दिखाई दे सकते हैं, या जिनके पितर ज़्यादा मजबूत हैं, जो पितरों की लंबे समय से सेवा करते आ रहे हैं, तो पितर उनके शरीर पर सवारी भी ले लेते हैं और उनको जो भी उनकी परेशानी होती है उसके बारे में बता देते हैं। तो आप देखिए आप इस समय किस हालत में है, पहले से सेवा करते हो या नहीं करते हो, आपको डिसाइड करना है। इन सोलह दिनों में हमें किसी भी प्रकार से बाल नहीं कटवाने हैं, दाढ़ी नहीं बनवानी है, नाखून नहीं काटने हैं, घर की दहलीज और रसोई की शुद्धता का विशेष ध्यान रखना है, क्योंकि पितर दहलीज से होते हुए सबसे पहले रसोई घर में जाते हैं। दो जगहों की शुद्धता। गलती से भी इन सोलह दिनों में मांस, मदिरा, प्याज, लहसुन आपके घर नहीं आना चाहिए, घर में ही नहीं होना चाहिए। शुद्ध रूप से ब्रह्मचर्य का आपको पालन करना चाहिए और इन सोलह दिनों में हर रोज आपको अपने पितरों के लिए अन्न का दान जरूर करना चाहिए। अन्न से बड़ा दान नहीं है इन सोलह दिनों के लिए, तो अन्न का दान आपको हर हाल में करना चाहिए ताकि आपके पितृ तृप्त हों। आपके पितर किसी ना किसी रूप में आकर आपसे कपड़ा मांगते हैं, जल मांगते हैं, भोजन मांगते हैं, तो समझ जाइए कि वो आपके ही पितर है और किसी ना किसी रूप में, किसी ना किसी शरीर को माध्यम बनाकर आपके पास आए हैं। सौपन के माध्यम से भी आपको बहुत सारे संकेत हो सकते हैं। ऐसे में आपको अपने घर की शुद्धता का विशेष रूप से ध्यान रखते हुए ध्यान रहे कि पूर्ण रूप से सोलह दिन शुद्ध ब्रह्मचर्य का पालन आपको करना ही होगा। उसके साथ अपने पितरों के निमित्त आप जिनको इन सोलह दिनों में अपने किसी पूर्वज की तिथि याद है तो उनका श्राद्ध निकालिए उस तिथि को। जिन लोगों को पितरों का ये नहीं पता, अपने पूर्वजों का ये नहीं पता कि वो किस तिथि को गए हैं, तो आपके लिए आखिरी दिन होगा सर्वपितृ अमावस्या, यानी सोलहवां दिन सर्वपितृ अमावस्या। श्राद्ध कैसे निकाले जाते हैं उसकी वीडियो बहुत जल्दी इसी यूट्यूब चैनल पर डाल दी जाएगी, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको समय से पहले पता चल जाए और आप आसानी से पितरों का श्राद्ध निकाल सकें। पितरों के निमित्त आपको इस पूरे सोलह दिनों के लिए आप कोई भी जाप कर सकते हैं। आपने कोई गुरु मंत्र ले रखा है, कोई और मंत्र जाप करते हो तो संकल्प करके हाथ में जल लीजिए, मेरा नाम ये है, पिता पति का नाम ये है, इस जगह का स्थायी निवासी हूँ, गोत्र ये है, और अपने पितरों के लिए, अपने, मेरे, मेरे या अपने, ये शब्द जरूर यूज करना। मैं अपने पितरों के लिए, मैं मेरे पितरों के लिए संकल्प लेता हूँ, लेती हूँ सोलह दिनों का कि ये काम करेंगे। उसमें आप हनुमान चालीसा पढ़ सकते हो, शिव चालीसा, गणेश चालीसा, पितृ चालीसा, पितृ गायत्री करवा सकते हो, श्रीमद् भागवत पढ़ सकते हो, शिव महापुराण का पाठ कर सकते हो या करवा सकते हो, वो आपकी मर्जी है। आप अपनी योग्यता समर्थता के अनुसार देखिए। हर रोज आप ये काम करिए, गीता का पाठ करिए, पितृ चालीसा, पितृ गायत्री का पाठ करिए आप, और कुछ नहीं हो सकता तो हनुमान चालीसा जरूर पढ़िए, ताकि उन सब चीज़ों के चलते आपके पितृ जो मलिनता में कहीं फंसे हुए हैं या आपके शरीर के अंदर कोई मलिनता है तो वो दोनों दूर हो जाएंगे और आपके पितृ शुद्ध रूप से पॉजिटिव एनर्जी के साथ आपके घर में प्रवेश करेंगे। और पितरों का जब घर में प्रवेश हो जाता है तो सारी शक्तियां अपने आप ही पितरों के बुलाने पर आ जाती हैं और वो फिर आपके कहे अनुसार आगे कार्य करने लग जाती हैं। ऐसे में अमावस्या के दिन अपने आसपास किसी भी पवित्र तीर्थ पर जाइए, वहां जाकर अपने पितरों के प्रति पिंडदान, तर्पण, श्राद्ध इत्यादि उनका करवाइए। वहां जो पंडित, पुजारी, ब्राह्मण जो भी आपको मिले उनको कुछ दान दक्षिणा करिए, अन्न का दान जरूर करिए। अपने पितरों के निमित्त घर पर एक छोटा सा हवन करवाइए, अमावस्या निकालिए, उनको भोजन दीजिए और प्रार्थना करिए कि जाने अनजाने में कोई गलती, भूल चूक, अपराध हुआ है तो माफी दीजिए, आप घर में ही रहिए और हमारे लायक कोई सेवा हो तो आप आदेश करिए। ऐसा करके आप पितरों की मुक्ति का रास्ता खोल दोगे, आपके पितृ मोक्ष गति को प्राप्त होंगे। श्री नारायण भगवान उनको अपने धाम में जगह दे देंगे और हमेशा के लिए आपके पितरों के स्थान पर श्री विष्णु भगवान की पूजा होने लग जाएगी। आगे जो भी अमावस्या करोगे वो विष्णु भगवान के पास डायरेक्ट पहुंचने लग जाएगी। तो उम्मीद करते हैं यह जानकारी आपको समझ और पसंद आई होगी। आगे पितरों की सीरीज की बहुत सारी वीडियो आनी बाकी है, तब तक के लिए बने रहिए और इस वीडियो को अपने परिवारीजनों के पास फेसबुक और व्हाट्सएप के माध्यम से शेयर करिए। जय श्री श्याम।